हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं इस्मत की। इस्मत की अगर हम बात करें, कुछ दिन पहले हमने यहाँ पर वीडियो बनाई थी और उससे पहले भी हमने यहाँ पर वीडियो बनाई थी और हमने बार-बार इस शेयर से रिलेटेड बातें करी है। क्यों बात करी है? क्योंकि शेयर में दम है, शेयर अच्छा है, इसलिए यहाँ पर बात 75 पे ये शेयर बताया था। आज भी, आज अगर हम बात करें उसी प्राइस के आसपास दोबारा आता हुआ दिखाई दिया है, बट ऊपर से अगर हम इस शेयर को देखें तो इसने 93 का हाइट लगा के 77 पे ये आ रहा है, तो लगभग लगभग अगर हम देखें तो 12-13% की यहाँ पर गिरावट हमें नजर आती है। ओके, तो क्या शेयर को बेच देना चाहिए, क्या शेयर को खरीदना चाहिए, क्या यहाँ पर शेयर भागेगा, आ, क्या हमें लेना चाहिए, वो सभी चीज़ों से रिलेटेड बातें करेंगे। क्यों? क्योंकि दो वीक पहले भी यहाँ पर वीडियो बनाई गई थी, इससे पहले भी यहाँ पर वीडियो बनाई है, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे दोबारा इसी शेयर से रिलेटेड, तो तसल्ली से आराम से यहाँ पर ध्यान दे के सुनिएगा तो आपको चीजें यहाँ पर समझ में आती हुई दिखाई देगी। बात करें इस्मत की, तो यहाँ पर ये देखिए manufacturing seamless tubes and engineering steels ये बनाता हुआ नजर आता है, ठीक है। इसके जो प्रोडक्ट्स है, इंफ्रास्ट्रक्चर जिस तरीके से भारत का बढ़ रहा है, सब उसमें यहाँ पर इनके यहाँ पर प्रोडक्ट्स यूज होते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर देखिए ये, आ, यहाँ पर co merge with Kalyani seamless tubes limited, a company competing seamless tube manufacture, the combined entity retain the name the Indian seamless metal tubes limited के नाम से जाना भी जाता है। यहाँ पर आप देखोगे ट्यूब्स, स्टील, कस्टमर की बात करें तो जितने भी यहाँ पर ऑटोमोबाइल्स है, bearing power, oil and gas, boiler, general engineering, तो यहाँ पर अच्छे खासे इनके कस्टमर्स हैं जिनसे अच्छा खासा यहाँ पर पैसा आता हुआ दिखाई देता है। एक्सपोर्ट यहाँ पर एक्सपोर्ट भी करते हैं, as well as domestic market में अच्छा खासा प्रेजेंस इनका नजर आता है। ओवरऑल अगर हम यहाँ पर बात करें तो कंपनी क्या नजर आती है, कंपनी यहाँ पर अच्छी खासी नजर आती हुई दिखाई देती है। बात करें और कुछ चीज की तो यहाँ पर एक बार इनकी वेबसाइट पर विजिट करिए। वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो यहाँ पर आपको पता चलेगी इनके जो प्रोडक्ट्स है वो हर जगह यूज होते हुए नजर आते हैं, अच्छा खासा इनके प्रोडक्ट्स बनते हुए नजर आते हैं, ठीक है। और काफी पुरानी यहाँ पर ये कंपनी है, आप देख सकते हैं कि कैसे कैसे यहाँ पर ये काम करते हुए नजर आ रहे हैं, किन किन नेताओं के साथ, वो सब चीज आपको पता चलती हुई नजर आएगी। इसके अलावा हम बात करते हैं, ये चीजें हमने लास्ट टाइम भी डिस्कस करी थी, बट अभी हम बात करेंगे इसके फंडामेंटल्स की, ताकि एक बार चीजें समझ में आ जाए तो थोड़ा सा टाइम अगर किसी चीज को देना पड़े तो कोई बुरी बात नहीं होगी। मार्केट कैप की बात करें तो तेईस सौ चौंतीस करोड़ रुपए का मार्केट कैप है, स्मॉल कैप कंपनी। और जब मैं स्मॉल कैप कंपनी की बात कर रहा हूँ तो याद रखिए शेयर भागता है जिस तरीके से भागता है, बट जब चीजें गिरती है तो गिरती भी है और फिर उसके बाद भागती है तो भागती भी है। तो ये सब चीजों को आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है, ठीक है। और गिरावट ऑब्वियस सी बात है होती रहती है, बट चीज अच्छी है तो उसे रखने में कोई हर्ज नहीं होना चाहिए। 21 का पी है, इंडस्ट्री का पी 18 का है, ठीक है। लोगों को महंगा नजर आएगा, बट मैं पी के बेस पे कभी काम नहीं करना चाहिए, मैं हमेशा इस बात को बताता हूँ। पाँच का फेस वैल्यू है, 71 का इंट्रिंसिक वैल्यू है, यहाँ पर R O C R O E कुछ खास नहीं है, बट डेट की बात करें तो यहाँ देखिए डेट फ्री शेयर है, कोई प्लेजिंग नहीं है। ये सारे क्या है, पॉजिटिव फैक्टर यहाँ पर नजर आते हैं। इसके अलावा हम देखें कंपनी तो देखिए जून 2020 से लेके अभी तक कंपनी कितना अच्छा बेहतरीन परफॉर्मेंस करती हुई आती हुई दिखाई दे रही है। इसके अलावा हम इसके ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की भी बात करें तो वो देखिए हाईएस्ट एवर पे यहाँ पर पहुँचते हुए नजर आया है। यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें 80 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट दिखाई देता है, 41 करोड़ रुपए का हाईएस्ट एवर यहाँ पर नेट प्रॉफिट दिखाई देता है। इसे हम कैलकुलेट नहीं करेंगे क्योंकि ये इंटर अदर इनकम से आता हुआ दिखाई दिया है। और कंपनी जो यहाँ पर घाटा पेश कर रही थी और या फिर थोड़ा सा ही मार्जिन पेश कर रही थी, तो ईयरली क्वार्टरली हर तरीके से शेयर क्या नजर आता है, अच्छा नजर आ रहा है। Acceleration in EPS, in net profit, in operating profit, in margin, हर चीज यहाँ पर नजर आती है। जब ये चीजें हर चीज नजर आती है तो चीजें गिरती नहीं है, भागती है, ठीक है। और अभी क्या है, स्टॉक मार्केट में कभी भी कुछ भी किसी भी शेयर के साथ हो सकता है, इसके लिए हमें हमेशा तैयार रहना चाहिए, इस चीज को भी आपको मानना चाहिए। यहाँ पर हम बात करें फ्लैट यहाँ पर परफॉर्मेंस रहा है, ठीक है। कुछ यहाँ पर आप देखोगे जो कंपनी लगातार घाटा कर रही थी अभी लगातार यहाँ पर प्रॉफिट करती हुई नजर आई है, पॉजिटिव बात है। रिजर्व्स की बात करें कंपनी के रिजर्व्स बढ़ते हुए नजर आए हैं। कंपनी के बोरोइंग की बात करें, बोरोइंग ना के बराबर होती हुई नजर आई है। ये क्या चीज है, ये सारी पॉजिटिव चीजें ही तो दिखाई दी है, दिखा रही है। जो कंपनी यहाँ पर रिजर्व्स घाटे में थे, तेरह सौ करोड़ के यहाँ पर रिजर्व्स है, जो यहाँ पर बाईस सौ तेईस सौ करोड़ के यहाँ पर क्या थे, यहाँ पर बोरोइंग थी, वो केवल 84 करोड़ की बोरोइंग रही है। ये पॉजिटिव चीज नहीं है क्या? यहाँ पर हम बात करें वर्किंग प्रोग्रेस में 19 करोड़ रुपीस लगे हुए हैं, जैसे ही काम खत्म होगा दोबारा पैसा बढ़ता हुआ नजर आएगा। और यहाँ पर हम बात करें कंपनी की तो यहाँ पर कैश की बात करें तो कंपनी के पास लगभग 29 करोड़ रुपीस का कैश भी पड़ा हुआ है। पॉजिटिव कैश फ्लो यहाँ पर नजर आता है, ठीक है। एज वेल एज हम बात करें डेटर्स डे, ये कम होते हुए नजर आ रहे हैं, ये अच्छी बात है। प्रमोटर्स के पास 74% के शेयर बने हुए हैं, प्रमोटर्स ने यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ाई है, इस चीज को आपको क्या करना है, याद रखना है। इसके अलावा यहाँ पर बात करें डीआईआईज भी है, एफआईआईज भी है। पब्लिक की बात करें 24% के शेयर यहाँ पर पब्लिक के पास नजर आते हैं। हिस्सेदारी क्या होती हुई नजर आई है, कम होती हुई नजर आई है, अच्छी बात है। और उनमें से भी कुछ बड़े लोगों ने यहाँ पर हिस्सेदारी लेके रख रखी है, इस चीज को हमें बिल्कुल भी नहीं भूलना है। यहाँ पर हम बात करें बाइंग सेलिंग चलती रहती है, जिसे खरीदना है वो खरीद रहा है, जिसे बेचना है वो यहाँ पर बेचता हुआ नजर आ रहा है, तो इस पे हमें ज्यादा फोकस करना नहीं है। यहाँ पर हम बात करें डिविडेंड कंपनी, यहाँ पर देखिए कभी 2012 तक कंपनी का पहले अच्छा खासा डिविडेंड, मतलब थोड़ा बहुत डिविडेंड दिया करती थी, उसके बाद से कोई डिविडेंड कंपनी ने दिया नहीं है, ठीक है। कंपनी यहाँ पर अच्छी खासी नजर आती है, फंडामेंटल काफी अच्छे और साउंड नजर आते हैं, इस चीज को हमें क्या करना है, याद रखना है। बात करें चार्ट की, उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चीजों को सीखे, सीखेंगे ओके तो यहाँ पर आपका ज्ञान बढ़ता हुआ नजर आएगा और आप खुद ही काम करते हुए नजर आओगे। Double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven ये हमारे नंबर है, सेव कर लीजिए। अगर कोई और अच्छे तरीके से, बारीक तरीके से सीखना चाहता है तो बेसिक्स टू एडवांस ये पूरा कोर्स है जहाँ पर technical research, fundamental, risk management, risk reward ratio सब सी चीज सिखाई जाती है। बीस हजार रुपए का कोर्स है। इस कोर्स को करने के बाद दुनिया की किसी मार्केट में जाके काम करिएगा, पैसा डेफिनेटली बनता हुआ नजर आएगा। थ्री मंथ्स की hand holding, strategy use in stock market, online note, सब कुछ आपको क्या है यहाँ पर प्रोवाइड किए जाएंगे। WhatsApp group है हमारा, WhatsApp group में आप यहाँ पर ऐड हो सकते हैं। बाकी बारह सौ रुपये पर मंथ देके और यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पर स्टॉक्स दिए जाते हैं, स्टॉक्स यहाँ पर परफॉर्म करते हुए नजर आते हैं। और किसी को हमारे साथ काम करना है और पोर्टफोलियो तीन लाख, पाँच लाख, दस लाख या उससे ज़्यादा है तो यहाँ पर साथ में कॉल करिए, बात करिए, साथ में मैं आपको बताऊंगा कि हम यहाँ पर किस तरीके से काम करते हैं, क्या करते हैं, फिर उसके बाद आप चाहे तो हमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। ISMT की अगर हम बात करें तो ISMT यहाँ पर आप देखोगे, यहाँ पर एक टारगेट था, वो टारगेट अचीव किया और यहाँ पर, अ, शेयर भागने के बाद, रिजल्ट आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं शेयर अच्छा खासा भागता हुआ भी नजर आया और उसके बाद एक अच्छी खासी गिरावट यहाँ पर नजर आ रही है। अब क्या हर्डल नजर आता है? अब हर्डल नजर आता है यहाँ पर 74 के आसपास, या फिर हम बात करें ये 73, 74 के ये, या फिर यहाँ पर 70, मैं मान के चल रहा हूँ कि 70 तक ये शेयर या 71 तक ये शेयर लगभग सात रुपये और गिर सकता है, लगभग सात आठ परसेंट की गिरावट और इस पर्टिकुलर शेयर में हो सकती है। बट जब यहाँ से बाउंस बैक होगा, ठीक है, ये शेयर दोबारा जाता हुआ नजर आएगा, जो कि मुझे लग रहा है कि आपको लॉस में तो बिल्कुल नहीं निकलना चाहिए, ठीक है, फंडामेंटल काफी साउंड है, ओके। और अगर किसी के पास नहीं है तो वो यहाँ पर जब नीचे आए ना तो लेने के बारे में सोच सकता है एक पर्टिकुलर एसएल के साथ। और जैसे ही ये चीजें दोबारा यहाँ पर निकलेगी, ठीक है, ऑल टाइम हाई को जैसे ही ये दोबारा क्रॉस करेगी, it can take time, it may take time, और जैसे ही यहाँ पर चीजें जाएगी तो यहाँ पर एक टारगेट बनता हुआ नजर आएगा और वो टारगेट कितना है, लगभग लगभग अगर हम बात करें तो ये शेयर आपको यहाँ तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है 128 तक। बट 128 तक चीजें रुकने नहीं वाली है और यहाँ पर हम देखें तो लगभग 60% से ज्यादा की अपसाइड दिखाई देती है। अब इसी चार्ट को मैं थोड़ा सा कहाँ पर लाता हूँ, बीएसई के चार्ट पे लाता हूँ। तो बीएसई के चार्ट, बीएसई की साइट पे जैसे ही मैं आऊँगा और मैं यहाँ पर, अ, ऑल टाइम हाई का चार्ट यहाँ पर निकालूंगा तो आपको ये पता चलेगी कि कभी ये शेयर लगभग एक सौ बाईस रुपए के आसपास ही हुआ करता था और हमारे टारगेट भी लगभग उसी रेंज के आते हुए दिखाई दे रहे हैं। बट चीजें रुकने नहीं वाली है, जिस तरीके से फंडामेंटल चेंज हुए, जिस तरीके से कंपनी यहाँ पर काम कर रही है, मुझे लग-, नजर आता है कि ये शेयर अभी कुछ टाइम में यहाँ पर दो सौ रुपए का लेवल भी टच करता हुआ नजर आएगा। तो इतनी जल्दी छोटी सी गिरावट की वजह से, ठीक है, छोटे से यहाँ पर, अ, मार्केट में करेक्शन की वजह से, या फिर जो भी आप कह लीजिए उसकी वजह से बेचना कोई समझदारी वाली बात नहीं है। वीकली चार्ट पैटर्न यहाँ पर क्या कह रहा है, कह रहा है कि गिरावट कंप्लीट हो गई है, ठीक है। डेली चार्ट पैटर्न क्या कह रहा है, डेली चार्ट पैटर्न कह रहा है कि यहाँ से शायद दोबारा एक बाउंस बैक होता हुआ नजर आएगा जो इसे ऊपर की तरफ लेके जाएगा। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है।
अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो, चीज़ों को सीखो, जितना चीज़ों को सीखोगे ओके उतना पैसा बनता हुआ नजर आएगा। तो दोनों जो यहाँ पर अगर कोई होल्ड कर सकता है पैसा बनेगा, जो नहीं कर सकता फिर उन्हें थोड़े से लॉस में निकल के दूसरी जगह यहाँ पर शिफ्ट होना चाहिए। So thank you so much, God bless.